यूट्यूब चैनल तिंग टेक्निकली रहा आज की इस वीडिये हम डिस्कस करेंगे कि हम एडमिशन के लिए फ्लक्स और पर्टिक्लर पोस्टर कैसे क्रेट कर सकते हैं और उसको इमेज फॉर्मेट में कैसे कनवर्ट कर सकते हैं फॉर अपलोडिंग की जैसे आपने पोस्टर अगरा बना लिया तो उसको आप इमेज फाइल में कनवर्ट करके कैसे फेस्बुक पर वस्टर पर इंस्टाग्राम पर देर और शो मैनी इन शोशल नेटर्गी विबसाइट्स जिन पर मैं MSWord open कर रहा हूं तो यहां पर सबसे पहले मैं फाइल को save कर लेता हूं तो मैं F12 function की use कर रहा हूं save करने के लिए जो फाइल का नाम है उसका मैं नाम दे रहा हूं Adam तो उसको मैं desktop पर save कर रहा हूं मैंने particular admission open का बनाया है यहां पर folder तो उसमें मैं इसको particular extension की help से save कर लेता हूं this one now अब देखिए इसकी जो orientation है that one is portrait तो page layout में जाकर आप उसको landscape में convert कर लीजे because मुझे यह जो particular flux है यहां admission का जो form है वो मुझे चाहिए यहां पर landscape form में mean to say horizontally तो मैंने उसको convert कर लिए now उसके पास सबसे पहले अगर आपके पास logo कर रहा है तो logo लगा लीजे तो insert में जाकर picture में जाकर आपका जो भी logo है तो particular उस particular logo को आप choose कर लीजे तो जैसे logo है यह logo easily move नहीं होगा तो move करने के लिए आपको जाना पड़ेगा format time में यहां पर text tapping wrap text में जाकर in front of text रखना पड़ेगा तो इसको मैं यहां से set कर लेता हूँ जितना भी यहां पर size चाहिए copy paste कर लूँगा इसको मैं दोनों sites पे रख लेता हूँ नाव इसके बूच में मुझे school का नाम लिखना है तो इसके लिए मैं insert में जाऊंगा यहां से मैं use करूंगा word art first word art up choose करेंगे तो यहां पर लिख दूँगा जो भी school का नाम है कमल kids play school तलवारा तो यहां पर admission open का मुझे बनाना है तो मैंने school का यह नाम लिख लिया और इसको bold कर लिया if you want to give any designer font then उसके लिए आप यहां से designer font use कर सकते हैं जो भी आपकी need आप कर सकते हैं यहां पर बहुत अच्छे-च्छे fonts हैं यह आप normal एक text word में लिख कर उसको आप choose करके देख सकते हैं कौन सा आपको font चाहिए तो फिलाल मुझे यहां से चाहिए कोई भी font ले सकते हैं तो मैं Arizona लेता हूं यह वन ठीक है तो उसको मैं यहां प इसको मैं set कर लेता हूं अगर आपको font अच्छा ना लगे चेंज करना चाहते हैं अगेन राइट क्लिक करके आप edit text में चले जाएंगे अगेन यहां से there are so many fonts जो भी आपको अच्छा लगता है copper black font अच्छा होता है तो मैं यहां से copper black चूज़ कर लेता हूं केंडरा भी अच्छा होता है लेकिन केंडरा की जो size वारा बोल्ड नहीं होता तो यहां से copper black देख लेते हैं चलो केंडरा ही लेते हैं आप अपने नीट के recording ले ले लेना तो इसको मैं यहां से color इसका black लेता हूं और outlining भी black देता हूं this one अब है क्या जी admission open है तो admission open की मैंने images download की है फिलाल उसका जो link है हम आपको वीडियो के description में दे दूंगा वहां से आप उसको download करके लगा सकते हैं अपने particular इस flux में यह particular poster में तो picture पर जाएए next top पे मैंने picture save कर रखी है admission open की तो यहां से आप कोई भी admission open का format चूज़ कर सकते हैं यह है like this one तो मैं इसको double click करता हूं और format में जाकर wrap text in front of text कर देता हूं इसको मैं थोड़ा चोटा करके इसको top पे रख देता हूं so dad थोड़ा अच्छा लगे this one now नीचे लिख लेते हैं address वेरा तो उसके लिए मां और अच्छा करने के लिए यहां एक line draw कर लेता हूं shift को press करके आप straight line draw कर सकते हैं if you want to make it bold तो यहां से format में जाकर shape order में जाकर यहां से इसको board कर सकते हैं और color वेरा आप देना चाहें कोई तो यहां से color भी change कर सकते हैं zoom कर लेता हूं थोड़ा सा है कहां address लिखने के लिए इसको copy कर लूँगा और paste कर लूँगा तो मैं यहां लिख लेता हूं near OBC bank तल्वारा टॉंचिप सो यह मैंने यहां पर address लिख लिए OBC को capital कर देते हैं ok कर दीजिए तो इसको मैं थोड़ा size adjust कर लेता हूं if you want to give any contact number तो आप contact number detail वरा दे सकते हैं like यहां पर edit करके फिर से right clicker कर करेंगे district दे लेते हैं जो भी district है spelling वेरा का थोड़ा ध्यान रखिएगा पंचाब दनोकी अगर आपकी mistake वेरा हो जाए आप इसी पर right clicker करके credit कर सकते हैं तो इसको मैं यहां से set कर लेता हूं this one color आप change करना चाहिए तो color भी आप change कर सकते हैं अगर आप page का color देना चाहिए page layout में जाकर यहां से you can select any page color जो भी आपको अच्छा लगता है फिलाल मुझे नहीं देना तो मैं यहां पर कोई नहीं दे रहा now next अब नीचे मुझे matter लिखना है तो matter के लिए आपको पता admission है तो बच्चे चाहिए यहां पर तो उसके लिए आप insert में जाएंगे picture में जाएंगे तो यहां पर मैंने एक particular picture डॉग download कर रखी है तो उस picture को मैं choose कर रहा हूं इसको भी format में जाकर wrap text में जाकर in front of text कर लीजिए यह पूरी जो pictures वेरा हम आपको video के description में दे दूँगा वहाँ सब उसका use करके अपने recording ready कर सकते हैं कोई भी अपना flux वेरा for admissions के लिए जितना attractive बनेगा उतना ही जादा अच्छा होगा तो अब मुझे लिखना है कि special discount हो रहा है तो उसके लिए मैं same इसी को copy कर लूँगा जो heading है और इसी को paste कर लूँगा नीचे ले आते हैं इसको तो यहां पर matter लिख लेते हैं जो मैं लिखना चाहता हूँ like registration slash admission open from from के बाद नीचे लिखेंगे तो इसको मैं यहां पर adjust कर लेता हूँ इसी को copy paste कर लेते हैं copy paste है आपका size size और जो particular बार बार लिखने का काम है कम हो जाएगा तो इसी को right click करके मैं edit कर लूँगा second जो particular picture थी pre nursery 2 यह pre nursery तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं 9th classes यह class 4 session 220 220 221 और यहां से okay कर दीजिए इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ नीचे अगर आप लिखना चाहिए दिस्काउंट हो गए रहा तो इसी को मैं edit कर लेता हूँ available special discount spelling गए रहा का थोड़ा ध्यान रखिएगा बहुत matter करता है on admission और इसको थोड़ा set करके अगेन मैं copy paste कर लेता हूँ next पे विकोज बार बार लिखने से बैटर रहा है word art के आप से आप इसी को copy paste कर लें तो इसको आप लिख सकते हैं charges for classes या class nursery या pre nursery जो भी आपकी है nursery पूरा लिखते हैं nursery तो चलिए यहां पर first लिख लेते हैं in the month of January month of January तो फिल स्टॉप कर देते हैं चलिए 2020 ले ले लेते हैं then full stop now अब देखे अगर discount की बात आई तो यहां पर offer होगा that means यहां green colors हम show करेंगे थोड़ा अच्छा होगा तो मैं यहां से green color में इसको show कर देता हूं और इसकी outline भी green कर देता हूं और बाकियों का color पहले इसको set कर लेते हैं थोड़ा सा so that थोड़ा अच्छा लगे तो इसको मैं set कर लेता हूं यहां से तो इसको थोड़ा सा पीछे move करेंगे यहां से like this one adjustment थोड़ी से कर लीजिए so that अच्छा लगे तो इस यहां पर मैं एक और line दे दूँँगा जिससे और अच्छा लगे तो इसको मैं select करके again यहां से इसकी जो outlining है और यहां से जो इसका color है green कर देता हूं इसको थोड़ा सा enlarge कर देते हैं so that थोड़ा अच्छा लगे अपनी knit के coding अप setting कर सकते हैं यह तो मैं अपनी knit के coding कर रहा हूं इसको मैं यहां पर रख लेता हूं और इसके बीच में फिर से line draw कर लेते insert में जाएंगे shapes में यहां से shape लेंगे line और यहां से shift को press करके line draw कर दीजिए थोड़ा बाहर ले आते हैं कोई problem नहीं है इसको थोड़ा पीछे adjust कर लीजे अब line थोड़ी मुझे attractive सी चाहिए तो आप क्या करेंगे same format में जाकर जब आप जाएंगे shape outline में तो format में जाकर shape outline में जाकर यहां से आप use कर सकते हैं different lines weight में जाकर पहले यहां से weight दे लीजे और again shape outline में जाकर arrows में आप इनको particular arrow दे लीजे यह देखिए you can choose any color जिससे थोड़ा सा attractive लगे this one यह देखिए एक बार को show कर देता हूं यह देखिए कितने easy way से हमने create कर लिया और थोड़ी modifications करना चाहते है insert में जाए जो मैंने pictures वेरा और download किया उनको ले लीजे हैं से like stars लेने तो stars को मैंने यहां पर insert कि again format wrap text in front of text कर दिया और stars इसको मैं यहां पर कहीं apply कर देता हूं जैसे थोड़ा attractive लगे like this one इसको थोड़ा घुमा लेते हैं तो घुमाने के लिए मैं zoom करता हूं एक बार इसको बता देता हूं यह जो यहां पर देखिए green symbol आ रहा चोटा सा इसको आप यहां से move कर देजिए मैं थोड़ा चोटा कर लेता हूं यहां से भी stars को यहां लगा देते हैं कि problem नहीं है यह this one और को फोटो गा राट करना चाहिए वो भी आप कर सकते हैं like खेलते बच्चों की मुझे फोटो चाहिए तो उसके लिए again insert में जाएंगे यहां से picture में जाएंगे तो यहां से मैं यह photo choose कर लेता हूं यहां बच्चे खेल रहे हैं तो यह choose कर लीजिए इसको भी format wrap text in front of text कर लीजिए और इसको adjust कर लीजिए जहां भी आप set करना चाहिए अब यहां देखिए एक और चीज अच्छी लगेगी अगर देखिए main चीज़ा जब आप कोई भी designing वेरा करते हैं तो उसमें अपना 100% दीजिए तो यहां पर अगर बच्चे खेलते लगा दिये जाएं तो और भी अच्छे लगेगा discount मिल रहा है यहां बच्चे खुश हो रहे हैं तो इसको मैं थोड़ा थोड़ा पर adjust कर देता हूँ adjustment थोड़ी सी आपको करनी पड़ेगी उसके recording like this one इसको adjust कर दिया line को पर move कर लिया मैंने this one is line और इसको नीचे set कर लिया और इसको थोड़ा से enlarge कर देते हैं बच्चों को नीचे से भी थोड़ा कर देते हैं थोड़ा सब कर देते हैं now see और यहाँ पर एक वर show कर देता हूँ आपको कैसा बनाएगे now see, काफी अच्छा बन गया है और अगर आपको color vera change करने तो इनको फिर से आप color vera जो भी आपकी color combination आप use करना चाहते हैं वो आप use कर सकते हैं फिलाल मैंने अपने recording जो मुझे अच्छे colors लगे वो मैंने लिए थोड़े dark color लीजी अच्छा लगेगा चलिए मैं थोड़ा यहाँ dark color ले ले लेता हूँ because dark color थोड़े attractive से लगते हैं जो दे दिखिए और भी अच्छा लग रहा है red color थोड़ा कम use करिए heading में दे लिए that's good because red color आपको पता है एक अच्छा sign नहीं होता तो हम यहाँ green color दे लेते हैं this one पे तो यहाँ पर green दे लिए और उसकी outline भी मैंने यहाँ से green कर ली सारे tools format से ही maximum use करेंगे आप तो यह देखी यहाँ पर यह convert तो हो गया बना तो लिया मैंने लेकिन अब इसको image file में कैसे convert करेंगे तो उसके लिए यहाँ तो आप इसका size ऐसे कर लीजिए और इसका window और print screen से snapshot ले लीजिए otherwise मैंने इसमें extra tool डाउनोड करके रखा जिसका नाम है universal converter उसके लिए आप keyword से control P कीजिए जब आप control P करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपका आ रहा है printer में universal document converter यहाँ से इसको print कर देंगे जब आप print कर देंगे तो उसके recording जो भी आप यहाँ फाइल होगी वो यहाँ पर देखे convert होनी शुरू होगी after conversion तो यहाँ पर आपको मांगेगा कि इस particular जो भी आपने image लिया उसको particular open करें तो open का अगर option ना भी आए problem नहीं है देखते हैं यहाँ पर फिलाल processing चल रही है image की तो यहाँ फिर से convert कर लेते हैं आप directly यहाँ से भी कर सकते हैं universal document converter पर जाकर यहाँ से document convert करेंगे और यहाँ से इसको desktop मैं admin में save कर रहेता हूँ तो यहाँ देखिए processing चल रही है तो यहाँ मेरा document save हो गया फिलाल यहाँ पर देखे conversion हो रही है after converting that file into particular jpg format तो यहाँ से इसको open with करें picture major उसको ok कर दीजे ok करने के बाद यह देखिए यहाँ पर यह मेरी picture show हो गई है अब यहाँ पर देखिए जो मैंने वोडाट लिया था वो यहाँ पर नहीं आया तो अगर आप भी यह problem face करें तो आप क्या करेंगे उसके लिए और tools हैं जिसका आप use कर सकते हैं तो उसके लिए हम use करेंगे snipping tool का तो आप snipping tool के लिए यह देखिए आप search बार में जाएए यहाँ पर लिख दीजिए snip तो snipping tool आ रहा है तो यहाँ से new में जाकर आप यहाँ से जितना आपको area चाहिए उतना area cover कर लीजिए और cursor छोड़ दीजिए और file में जाकर जब आप इसको save as करेंगे तो इसको particular location प्रोवाइड कर दीजिए मैंने desktop पे save कर दिया और इसको close कर दिया और यह जो options सारे हैं सभी को close कर दिया तो यह देखिए जो मैंने particular अभी image मैंने create की एक flux वेरा वो यहाँ पर display हो रहा यह देखिए तैसे आप convert कर सकते हैं फिलाल जो हमने अभी मैंने आपको बताया कि आप particular जो universal document converter का use करके कर सकते हैं otherwise और भी understanding के लिए आप सबसे पहले इसको control P करिए और यहां से PDF में convert कर लीजिए PDF में convert करने के बाद आप इसको online भी convert कर सकते हैं यह देखिए Microsoft PDF converter इसको जब आप print करेंगे आप से location मांगेगा कि आप कहां इसको save करना चाते हैं तो आप इसको जहां save करना चाते हैं वहां इसको save कर दीजिए तो desktop मैंने इसको save कर दिया लेकिन one more thing जो सबसे important thing है कि आपको जो print review है वो पता होने चाहिए कि आपका document कैसे show करेगा तो उसके लिए आप keyboard से control F2 प्रेस करेंगे तो यहां पर देखिए फिलाल सब कुछ होके है तो यहां से भी आप window और print screen कर सकते हैं snapshot के लिए इतना area आप crop कर सकते हैं जब आप किसी भी particular picture का snapshot लेते हैं तो आप दिस PC में जाएंगे दिस PC में जाने के बाद यहां पर देखिए जो left hand side है यहां पर pictures का option आ रहा है यहां screenshot यहां पर trackly RS पर चले जाएंगे तो यहां पर last में देखिए जो snapshot लिया मैंने आ रहा है right click करके आप इसको open with करेंगे और Microsoft Office picture में जाएंगे तो added picture में जाकर यहां से आप इसको crop कर सकते हैं अपनी नीट के recording जितना आपको area चाहिए उतना आप area unwanted portion को discard कर दीजिए और crop कर दीजिए ओके कर दीजिए यह देखिए कितनी easy way से यह convert हो गया अब यह crop क्यों मैंने किए इसका अंसर भी आपको देता हूँ विकाज जो मैंने पहले photo click की थी यहां से आपको show कर देता हूँ मैं like this one इसमें देखिए यह cursor की location show कर रहा है आपको zoom करके बताता हूँ यह cursor location लेकिन अगर आप cursor location नहीं चाहते तो दूसरा जो मैंने आपको method बताया form त्यार कर सकते हैं flux ready कर सकते हैं कोई media efficient card ready कर सकते हैं so friends जो process करके देखिए जो मैंने इसमें tools यूज की है वो हम आपको video के description में देदूँगा जो photos वेरा use की हैं उनका आप यूज करके इससे भी attractive आप admission particular flux वेरा जा advertising वेरा ready कर सकते हैं so thank you friends for watching our video